तो स्वागत है आप लोगों का Edukado Hub में। आज मैं बात करने वाला हूँ आपसे कि Lateral Entry एग्ज़ाम के बारे में, जो कि होने वाला है जुलाई मंथ में। और अभी आ, ये जो कोर्स हम लोगों ने निकाला है ये है फॉर दो स्टूडेंट्स जो इस Lateral Entry एग्ज़ाम में बैठेंगे। आपको पता होना चाहिए कि क्लास के टॉप टेन बच्चों का नाम मेरिट लिस्ट में आता है, जो कि अलाउड होते हैं टू गिव द एग्जामिनेशन। और उस एग्ज़ाम को देने के बाद अगर उन्होंने सब कुछ क्लियर कर लिया तो उनको second year of engineering college में बैठने का मौका मिलता है। तो हम लोगों ने इसका एक कोर्स निकाला है, जो कि आप लोगों ने हमारी वेबसाइट देख ही ली होगी। ये वीडियो जो लोग देख रहे हैं वो लोग रजिस्टर्ड स्टूडेंट्स हैं। तो आप सभी लोगों ने रजिस्ट्रेशन कर लिया है। आज नौ तारीख है और ये जो कोर्स है आपका यानी कि कल दस तारीख से शुरू हो जाएगा। तो मैं आपको एक बार बता देना चाहता हूँ कि आपका ये कोर्स आपको कहाँ मिलेगा और आपको कैसे कैसे पढ़ाई करनी है, क्योंकि आपके पास सिर्फ एक ही महीना है। एक महीने में आपको मैथमेटिक्स की स्क्रीनिंग वाला एग्ज़ाम निकालना है। मैं आपको पहले ही बता दूँ, ये एग्ज़ाम आसान नहीं है। ऐसा नहीं कह रहा हूँ निकाल नहीं सकते, लेकिन कंपटीशन यहाँ पर भी है, सीटें वहाँ पर कम हैं और आप लोग अप्लाई ज़्यादा कर रहे हैं। तो मेरा आपसे यही, मेरी मेरी तरफ से आप लोगों के लिए यही एडवाइस है कि आप जो भी पढ़ें अच्छे से पढ़ें। जितने भी मैं लेक्चर्स इसमें डालूँगा उसको डेली करें। लेक्चर्स के संग संग वर्कशीट डाली जाएगी। अब मेरी बात को समझिएगा ध्यान से। डेली आपके पास एक टॉपिक के लेक्चर्स आएंगे इस वेबसाइट में। उस वेबसाइट के अंदर लेक्चर्स के साथ ही साथ एक वर्कशीट होगी। वो जो वर्कशीट होगी वो पीडीएफ फॉर्मेट में होगी, उसको आप डाउनलोड करेंगे। उसके अंदर दिए हुए क्वेश्चंस आपको सॉल्व करवाए जाएंगे उन वीडियोस में। आपका कंसेप्ट क्लियर होगा, आप उस क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे खुद भी और वीडियो में भी सॉल्व होंगे। और जो वीडियो में क्वेश्चन सॉल्व नहीं किए गए हैं उनको आपको खुद करना होगा। एंड जब आप वो क्वेश्चंस खुद करेंगे तो आपके अंदर कॉन्फिडेंस आएगा। और मैंने बहुत अच्छे से ध्यान दिया है कि मैं वही क्वेश्चंस डालूं जो कि इस एलई वाले एग्जामिनेशन में आते हैं। मैंने खुद 2014 में, 2014 में Lateral Entry का एग्ज़ाम क्लियर करा हुआ है, तो मुझे आइडिया है कि आपको एग्जैक्टली कैसे पढ़ना है। तो वेबसाइट आप लोग ऑलरेडी देख चुके हैं। आपको यहाँ पर ये Lateral Entry Focus Batch वाले एरिया में जाना है। बाकी की साइट में आपको कुछ नहीं करना है अभी। अभी आपका फोकस होना चाहिए Lateral Entry पे। आप इसमें क्लिक करेंगे, देन आप यहाँ पर आ जाएंगे। आप लोग पहले ही यहाँ पर रजिस्टर कर चुके हैं, तो आपको अब यहाँ जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये जैसे लिखा हुआ है कि सिर्फ रजिस्टर्ड बच्चे ही इसको एक्सेस कर सकते हैं। आपने रजिस्ट्रेशन किया है तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं। आप ये सारे लेक्चर्स फ्री में देख सकते हैं। आप जैसे ही इसको यहाँ क्लिक करके खोलेंगे जैसे ही पेज खुलेगा, अभी जैसा कि आप देख सकते हैं कोर्स शुरू होगा 10 जून से। ये आपका सिलेबस दे रखा है। सिलेबस अभी मैं थोड़ी देर में डिस्कस करूंगा आपसे कि हम लोग कैसे पढ़ेंगे, लेकिन ये मेजर सिलेबस है, आपको समझना पड़ेगा। आपके एग्जामिनेशन में एक स्क्रीनिंग होती है, देन मेन एग्जामिनेशन होता है, उसके बाद इंटरव्यू होता है। ये तीन स्टेप में आपको Lateral Entry का एग्ज़ाम क्लियर करना होता है। पहला एग्ज़ाम जो स्क्रीनिंग है उसमें सिर्फ मैथमेटिक्स आती है और वो ऑब्जेक्टिव नहीं होता है, सब्जेक्टिव होता है। जिस तरीके से आप लोग अपने सीटी या एक्सटर्नल देते हैं, सिर्फ उसी ढंग से आपके सामने दस क्वेश्चंस आएंगे, दस क्वेश्चन आएंगे, उनको आपको कॉपी में सॉल्व करना है वहाँ पर। और वो जो क्वेश्चंस होंगे वो इन्हीं टॉपिक में से। ये आपका सिलेबस है जो कि कॉलेज प्रोवाइड करता है Lateral Entry के लिए। जब मैं टॉपिक्स डिस्कस करूँगा आपसे, ये सारे टॉपिक्स आपने नाम तो सुने ही होंगे, और जो बुक जो मैं यूज़ करूँगा मैं आपको वही बता दूंगा। और थोड़ा सा लेवल थोड़ा सा ऊपर रहेगा, जो आपने डिप्लोमा में पढ़ा है उससे काफ़ी अलग हटके लेवल है, तो आपको पढ़ना पड़ेगा। ये मत सोचना कि बस डिप्लोमा की पढ़ाई करके आप एग्ज़ाम देने जाएंगे तो आप क्लियर कर सकेंगे, आपको एक्स्ट्रा पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। इसीलिए ये कोर्स लाया गया है। जो स्टार्टिंग दस तारीख से आपकी होगी, यानी कि कल से जो आपके लेक्चर्स डाले जाएंगे, वो पहला चैप्टर आपका जो उठाया जा रहा है वो है स्टैटिस्टिक्स। आसान चैप्टर है, इसलिए शुरुआत में करके ख़त्म कर लो। इससे रिलेटेड एटलीस्ट दो क्वेश्चन तो आएंगे ही आएंगे, ठीक है। और एलई के एग्ज़ाम में स्क्रीनिंग में जितने मैक्सिमम क्वेश्चन आप निकाल लो उतना दिमाग शांत रहता है कि हाँ मेरा हो सकता है अब। तो पहला पेपर दम लगा के दो, अच्छे से दो, वो निकाल लिया तो बाकी पेपर्स भी निकल जाते हैं, ठीक है। आपका कॉन्फिडेंस बना रहेगा और आपको हर एक एग्ज़ाम निकालना पड़ेगा। अगर आपने स्क्रीनिंग क्लियर नहीं किया तो आपको मेंस में नहीं बैठने देंगे। तो आपको पहले स्क्रीनिंग निकालना है। पहले ये आपको जो मैं दिखा रहा हूँ ये है स्टैटिस्टिक्स, जैसे आप देख सकते हैं स्टैटिस्टिक्स लास्ट में दे रखा है। मैं एक तरीके से स्टार्टिंग से इसी से शुरुआत कर रहा हूँ। और इसके अंदर टोटल बाईस लेक्चर्स आएंगे आपके पास। लेक्चर्स की कोई लेंथ बहुत बड़ी बड़ी नहीं है, मैंने कोई भी लेक्चर एक एक घंटे का नहीं बनाया है, कुछ लेक्चर तो दस मिनट के ही हैं। मैं बस ये चाहता हूँ सारे कंसेप्ट्स आपके क्लियर हो जाएं लेक्चर बाय लेक्चर, और साथ में इसी सेम पेज पे यहीं पर कल आप देखेंगे यहीं पर वीडियो आपको डेली मिल जाएगी। आप आएंगे, पढ़ेंगे, वर्कशीट सॉल्व करेंगे। और जैसे ही ये स्टैटिस्टिक्स का लेक्चर वन एंड टू कंप्लीट होगा, लेक्चर वन एंड टू साथ में कल मैं अपलोड करूंगा, लेक्चर वन एंड टू दोनों एक साथ आएंगे कल, और उसके रिलेटेड वर्कशीट आएगी। जैसे ही ये कंप्लीट होगा देन आप लोगों का एक लाइव डिस्कशन क्लास रखी जाएगी, जिसमें आप सभी के ईमेल पे, जैसे आज आप सभी के पास ईमेल आया होगा उस तरीके से एक और ईमेल आएगा, उसमें आपके पास जूम ऐप की लिंक होगी। उस लिंक से मैं आपको उसी ईमेल में आईडी में आपको लिख के दे दूंगा कि किस टाइमिंग में हमारा लाइव सेशन रहेगा। उस टाइम पे आप उसको ज्वाइन करेंगे और जितनी भी प्रॉब्लम्स होंगी इन दो लेक्चर से रिलेटेड, स्टेप बाय स्टेप चलना है, इन दो लेक्चर से रिलेटेड जितनी भी प्रॉब्लम्स होंगी आप हमसे पूछेंगे। वर्कशीट के जो क्वेश्चन आपको नहीं आया वो हमसे पूछेंगे, हम आपको लाइव आपके सामने आपसे बात करते हुए सॉल्व करेंगे।
ये काम स्टेप बाय स्टेप तभी बेनिफिशियल होगा जब आप साथ साथ पढ़ाई करेंगे। तो लेक्चर वन एंड टू कल अपलोड हो जाएगा, फिर वो लेक्चर वन एंड टू आप पढ़ेंगे, उसकी वर्कशीट सॉल्व करेंगे, फिर आप हमसे प्रॉब्लम पूछेंगे। फिर जो लेक्चर थ्री से लेकर लेक्चर सेवन तक, लेक्चर थ्री से लेकर लेक्चर सेवन तक, ये लेक्चर्स परसों यानी कि ग्यारह तारीख को इकट्ठे डाले जाएंगे। ठीक है, इस तरीके से डिवाइड किया गया है कि आप एक महीने में आराम से पूरा कंप्लीट कर सकें। तरीका यही है कि एक हफ्ते में आपका ये स्टैटिस्टिक्स पूरा ख़त्म हो जाएगा विद सारे क्वेश्चंस। आपको बिल्कुल परेशान नहीं होना है कि कौन सी बुक से पढ़ना है, कैसे पढ़ना है। जो वर्कशीट दी जाएगी उसको सॉल्व करना है, जो नहीं आएगा हमसे पूछोगे और वीडियो लेक्चर्स को ध्यान से पढ़ोगे। बात समझ में आ रही है? ये मैंने आपको डिस्कस किया है इस हफ्ते की बात। इस हफ्ते आपका स्टैटिस्टिक चलेगा और नेक्स्ट वीक मैं आपका मैट्रिसेस लूँगा। ठीक है, इस हफ्ते अनमोल सर आपकी क्लास लेंगे स्टैटिस्टिक्स की, जो कल आप लेक्चर देखोगे वो अनमोल सर पढ़ाएंगे, और मैट्रिसेस और डिफरेंशियल कैलकुलस मैं पढ़ाऊंगा। ठीक है, तो स्टेप बाय स्टेप करेंगे। पहले आपका एक हफ्ता स्टैटिस्टिक चलेगा, देन उसके बाद हम लोग मैट्रिसेस में आ जाएंगे। जैसे एक हफ्ता बीतेगा मैं आपको फिर से आप लोगों से बात करूंगा और आपको बताऊंगा कि हम आगे कैसे बढ़ेंगे। ठीक है बच्चों, समझ में आ रहा है? तो आप लोग रेडी हो जाओ, कल से आपके पास लेक्चर्स आएंगे, पढ़ना शुरू कर दो। ठीक है, जितना पढ़ लिया है अच्छी बात है, लेक्चर बाय लेक्चर पढ़ना शुरू कर दो। प्रैक्टिस प्रैक्टिस करो, वहाँ पर कोई मिस्टेक नहीं होनी चाहिए। ठीक है, और जैसा कि मैंने आपको बताया था कि ये आपका सिलेबस है। सिलेबस आपका मैथमेटिक्स की बात कर रहा हूँ, ये मेंस का सिलेबस भी है और ये आपका स्क्रीनिंग का सिलेबस भी है। स्क्रीनिंग का भी यही सिलेबस है, ध्यान रखिएगा। ठीक है, आपका मैट्रिसेस है, ये मैं पढ़ाऊँगा, डिफरेंशियल कैलकुलस है, मैं पढ़ाऊँगा आप लोगों को, इंटीग्रल कैलकुलस है, डिफरेंशियल इक्वेशंस है, वेक्टर एनालिसिस है, वेक्टर कैलकुलस है, ordinary and partial differential equations है और स्टैटिस्टिक्स है। बहुत इंपॉर्टेंट है ये स्टैटिस्टिक्स, इसलिए मैंने इसको पहले से ही स्टार्ट करवा दिया है। कल से आपका स्टैटिस्टिक्स स्टार्ट हो जाएगा एंड उसके जस्ट बाद आपका मैट्रिसेस शुरू हो जाएगा। हम चारों तरफ से इस मैथ्स को घेरेंगे और ख़त्म कर देंगे। ठीक है, स्टेप बाय स्टेप करना है, आगे बढ़ने की कोशिश मत करना, धीरे धीरे आराम आराम से करना, एक एक कंसेप्ट को समझना। भले ही आपके पास अभी दो महीने हो एग्जामिनेशन में, लेकिन आप मान के चलोगे कि आपके पास एक ही महीना है। आपका एम रहेगा कि आप एक मंथ में कंप्लीट करोगे इसको। ठीक है, लेक्चर्स कल से डल जाएंगे, आप लोग यहाँ पर आए और पढ़ना स्टार्ट करें। और अगर किसी बात में प्रॉब्लम हो तो आपके संग मैं लाइव डिस्कशन करूँगा। लाइव डिस्कशन होगा जूम ऐप के थ्रू।
जूम ऐप यूज़ कर सकता हूँ या फिर गूगल मीट यूज़ कर सकता हूँ मैं। इन दोनों में से कोई भी आपको लिंक दे दी जाएगी, आपको बस उसमें क्लिक करना और आप मुझसे बात कर सकोगे, ठीक है। तो आप सभी लोग सीरियस हो जाओ पढ़ने के लिए, और ये समय है हमारे पास जिसमें हम शांति से पढ़ाई कर सकते हैं, तो हमें पढ़ना चाहिए अब, ठीक है। I guess ये सिलेबस आप लोगों के पास आज मेल के थ्रू मैंने सेंड कर दिया है, हर एक के मेल में चला गया है, आपने सिलेबस देख लिया होगा, इसी के हिसाब से पढ़ाई स्टार्ट हो जाएगी। और ये आपका, आप इस वीक का, दिस वीक्स प्लान, इस वीक का प्लान आपका ये है। कल आपका अपलोड हो जाएगा लेक्चर वन एंड लेक्चर टू, कल आप ये दोनों लेक्चर पढ़ेंगे, इसके साथ आपको वर्कशीट मिल जाएगी, वर्कशीट वन मिल जाएगी। फिर आपका लेक्चर थ्री से लेकर लेक्चर सेवन तक वर्कशीट टू मिल जाएगी। ऐसे धीरे धीरे हम आगे बढ़ेंगे और सारे लेक्चर्स ख़त्म करते जाएंगे, ठीक है बच्चों। चलो अब हम लोग कल मिलते हैं। कल आपका सुबह सुबह आठ बजे के बाद लेक्चर अपलोड हो जाएगा और आप लोग पढ़ना स्टार्ट करें। और कोई भी प्रॉब्लम होती है, कोई भी प्रॉब्लम होती है लाइव से पहले भी अगर आपको हमसे प्रॉब्लम पूछनी है तो आप ईमेल यूज़ कर सकते हैं Edukado, E D U K A D O H U B at the rate Gmail dot com यहाँ पर, या फिर आप वेबसाइट में जाके, जैसे कुछ लोगों ने मुझे मैसेज भी किया था, वेबसाइट में जाके यहाँ पर चैट वाले ऑप्शन में जाके टाइप करके भी भेज सकते हो, मेरे पास ही आएगा, मैं ही आंसर दूंगा उसका, ठीक है। कोई भी प्रॉब्लम हो आप मुझसे कभी भी कैसी भी प्रॉब्लम पूछ सकते हो मैथमेटिक्स से रिलेटेड, ठीक है। Thank you very much.